नमस्कार friends, स्वागत है आप सभी का solution with Abhishek YouTube channel में। friends, इस वीडियो में विश्व की झीलों से रिलेटेड टॉप 35 एमसीक्यू क्वेश्चन लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ से आपको जरूर एक से दो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। ये सारे क्वेश्चन जो हैं किसी ना किसी एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं, तो सारे क्वेश्चन जो हैं मोस्ट इंपोर्टेंट हैं। तो इस वीडियो को आप लोग बिना स्किप के पूरा देखें और आप लोग जो है 35 में से कितना स्कोर किया है ये भी आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पे पहले आप विजिट किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन, निम्नलिखित में से कौन सी विश्व की सबसे बड़ी झील है? निम्नलिखित में से कौन विश्व की सबसे बड़ी झील है? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा, आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। जो कैस्पियन सागर झील है ये विश्व की सबसे बड़ी झील है। ऑप्शन यहाँ पे इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू जो है, विश्व की सबसे बड़ी मीठे जल की झील कौन सी है? तो विश्व की सबसे बड़ी मीठे जल की झील जो है ये है कौन? तो ये है सुपीरियर झील। ऑप्शन यहाँ पे जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है, कौन सी विश्व की सर्वाधिक गहरी झील है? तो विश्व की सर्वाधिक गहरी झील जो है ये कौन सी है? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा बैकाल झील। तो बैकाल झील जो है ये दुनिया की सबसे जो है गहरी झील है। ऑप्शन यहाँ पे इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर जो है, विश्व की सर्वाधिक लवणीय झील कौन सी है? तो विश्व की सबसे जो है सर्वाधिक लवणीय झील कौन सी है? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा, ये हो जाएगा वान झील। तो वान झील जो है ये विश्व की सर्वाधिक लवणीय झील है। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आप लोग स्कोर जरूर बताएं कि आप लोगों ने 35 में से कितना स्कोर किया है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव जो है, समुद्र तल से सर्वाधिक नीची झील कौन सी है? तो समुद्र तल से सबसे सर्वाधिक नीची झील जो है, सबसे निचली झील जो है ये है कौन सी? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा मृत सागर। तो मृत सागर झील जो है ये दुनिया की मतलब कि समुद्र तल से सबसे निचली झील है। ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है, सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित नौकायन झील कौन सी है? तो सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित नौकायन झील जो है ये कौन सी है? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा टिटिकाका झील। ऑप्शन यहाँ पे इसका ए करेक्ट हो जाएगा। friends, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें और आपको अगर वीडियो को लाइक नहीं किए तो आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन जो है, विश्व की सबसे बड़ी खारे जल की झील कौन सी है? तो विश्व की सबसे बड़ी खारे जल की झील है ये कौन सी है? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा कैस्पियन सागर। तो कैस्पियन सागर झील जो है ये दुनिया की सबसे बड़ी खारे जल की झील है। ऑप्शन यहाँ पे इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट जो है, विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील है। तो विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील कौन सी है? तो इसका भी राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये टिटिकाका झील। टिटिकाका झील जो है ये विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील है। ऑप्शन यहाँ पे इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन जो है, निम्नलिखित में से कौन सा देश युग्म जो है अरल सागर के किनारे है? तो इसमें आपको दो देश ऐसे बताने हैं जिसमें जो है अरल सागर के किनारे स्थित हैं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा जो कजाकिस्तान है, जो कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान जो है यहाँ स्थित है अर, अरल सागर के किनारे। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, अमेरिका के झील प्रदेश में सम्मिलित पांच झीलों में कौन सी पूर्णता जो है संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है? इसमें आपको ये बताना है कि जो ये चार झीलें हैं इसमें से ऐसी कौन सी झील है जो पूरी तरह जो है संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा मिशिगन। तो मिशिगन जो झील है ये जो है पूर्णता जो है संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है। तो ऑप्शन जो है यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है, विक्टोरिया झील अव्यवस्थित है। तो विक्टोरिया झील कहाँ अव्यवस्थित है? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये है पूर्वी अफ्रीका में। तो पूर्वी अफ्रीका में स्थित है विक्टोरिया झील। ऑप्शन यहाँ पे इसका डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो है, निम्नलिखित में से किस की एक सीमा कैस्पियन सागर से नहीं लगी है? तो इसमें आपको ये बताना है कि किस देश की जो सीमा है ये कैस्पियन सागर से नहीं मिली हुई है। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा आर्मेनिया। तो आर्मेनिया देश जो है इसकी सीमा जो है कैस्पियन सागर से नहीं लगी हुई है और बाकी जो है ये चारों तीनों देशों की जो सीमाएं हैं ये जो है कैस्पियन सागर से टच है। अगले जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो है, निम्नलिखित में से कौन सी एक झील तंजानिया एवं युगांडा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है? तो तंजानिया जो देश है और युगांडा देश जो है इन दोनों के बीच जो समु जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है ये कौन सी झील है? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा विक्टोरिया झील। तो विक्टोरिया झील जो है ये तंजानिया और युगांडा देश के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है। तो यहाँ पे विक्टोरिया झील राइट ऑप्शन हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो है, कैस्पियन सागर स्थित है। तो कैस्पियन सागर झील जो है ये कहाँ स्थित है? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा रूस और ईरान के बीच में स्थित है कैस्पियन सागर। ऑप्शन यहाँ पे इसका ए करेक्ट हो जाएगा। friends, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड वीडियो को शेयर जरूर किया करें अपने दस फ्रेंड्स में। इसमें आपको सुमेलित करना है, तो यहाँ पे झीलों के नाम दिए हैं और यहाँ पे संबंधित देश दिए हैं। तो सबसे पहले दिया है अरल सागर। तो अरल सागर जो है ये कहाँ स्थित है? तो अरल सागर जो है ये ये स्थित है कजाकिस्तान में। अगर बात की जाए मिशिगन झील कहाँ स्थित है, तो मिशिगन झील जो है ये संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है। अगर बात की जाए जो ग्रेट बियर झील है, ग्रेट बियर झील जो है ये कनाडा में स्थित है और आयर झील जो है ये ऑस्ट्रेलिया में है। तो इसके हिसाब से जो है ए का हो जाएगा क्या, ये दो हो जाएगा, और जो यहाँ पे बी दिया है बी का हो जाएगा थ्री, और यहाँ पे सी दिया है सी का हो जाएगा वन, और डी का हो जाएगा फोर। ये किस में दिया है, two three one four, two three one four दिया है बी ऑप्शन में। तो यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन जो है, निम्नलिखित में से कौन सी झील खारे पानी की झील नहीं है? तो इसमें आपको ये बताना है कि कौन सी झील ऐसी है जो खारे पानी की झील नहीं है। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का, ये बैकाल झील यहाँ पे राइट ऑप्शन हो जाएगा। बैकाल झील जो है ये खारे पानी की झील नहीं है, तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, विक्टोरिया झील विक्टोरिया लेक किन अफ्रीकी देशों के मध्य स्थित है? तो विक्टोरिया झील जो है ये किन अफ्रीकी देशों के मध्य है? तो ये है तंजानिया, कीनिया और युगांडा के मध्य। तो विक्टोरिया झील जो है तंजानिया, कीनिया और युगांडा के मध्य स्थित है। तो यहाँ पे इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो एटीन है, निम्नलिखित में से किस देश को हजार झीलों की भूमि कहा जाता है? तो हजार झीलों की भूमि किस देश को कहा जाता है? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा फिनलैंड। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन जो है, अफ्रीका महाद्वीप में निम्न में से कौन सी झील भूमध्य रेखा पर स्थित है? तो अफ्रीका महाद्वीप में आपको कौन सी झील जो है भूमध्य रेखा पर स्थित है? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा विक्टोरिया झील। तो विक्टोरिया झील जो है अफ्रीकी महाद्वीप में, अफ्रीका महाद्वीप में जो है यहाँ पे भूमध्य रेखा पर स्थित है विक्टोरिया झील। ऑप्शन यहाँ पे इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी जो है, विश्व की सर्वाधिक खारे जल की झील वान झील किस देश में स्थित है? तो विश्व की सर्वाधिक खारे जल की झील जो है जिसको वान झील कहते हैं ये किस देश में है? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये जो है तुर्की देश में है। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन जो है, निम्नलिखित में से वह सागर कौन सा है जो भूबद्ध है? इसमें आपको ये बताना है कि कौन सा सागर है जो भूबद्ध है। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा अरल सागर। तो अरल सागर जो है ये पूरी तरह भूबद्ध है। तो यहाँ पे इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू जो है, अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील बताना है आपको। तो अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील जो है ये है कौन सी? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा विक्टोरिया झील। ऑप्शन यहाँ पे इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड जो है, निम्नलिखित में से कौन सी विश्व की सबसे सबसे खारे पानी की झील जो है झीलों में से एक है? तो ये आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सी विश्व की सबसे खारे पानी की झीलों में से एक है। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे सी हो जाएगा मृत सागर। तो मृत सागर जो है ये विश्व की सबसे खारी झीलों में से एक है। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर जो है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत है? तो इसमें आपको ये बताना है कि कौन सा युग्म गलत है। तो ऑप्शन यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये ऑप्शन यहाँ पे जो है सी करेक्ट हो जाएगा। जो ग्रेट बियर झील है ये कनाडा में है, मिशिगन यूएसए में है और टिटिकाका जो है पेरू और बोलिविया में है। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव जो है, निम्नलिखित में से कौन ईरान की सीमा को स्पर्श करता है? तो इसमें आपको ये बताना है कि कौन सी झील या कौन सा सागर ऐसा है जो ईरान की सीमा को स्पर्श करता है। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा जो कैस्पियन सागर है, यहाँ पे ये हटा दीजिए, कैस्पियन सागर जो है ये जो है ईरान की सीमा को स्पर्श करता है। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स जो है, निम्नलिखित में से किसको पर्ल ऑफ साइबेरिया कहा जाता है? तो यहाँ पे आपको ये बताना है किस जो झील को पर्ल ऑफ साइबेरिया कहा जाता है। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा बैकाल झील। तो बैकाल झील को पर्ल ऑफ साइबेरिया कहा जाता है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन जो है, किस देश की सीमा कैस्पियन झील से नहीं मिलती है? तो किस देश की सीमा जो है ये कैस्पियन झील से नहीं मिलती है? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा। यूक्रेन की जो सीमा है ये कैस्पियन सागर से नहीं मिलती है। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन ट्वेंटी एट जो है, इसमें आपको सूची वन को सूची टू से मिलाना है। सूची वन में जो दिया है झीलें दी हैं और सूची टू में जो है नगर दिए हैं। तो यहाँ पे जो सबसे पहले दिया है इरी झील। तो इरी झील जो है ये कहाँ स्थित है? तो ये यूएसए के जो है डेट्रॉयट में स्थित है। तो यहाँ पे जो है इसका ए का हो जाएगा क्या दो।
ए का जो है ये टू हो जाएगा। तो यहाँ पे डेट्रायर में स्थित है, अमेरिका के डेट्रायर में स्थित है इरी झील। अगर बात की जाए मिशिगन झील, तो मिशिगन झील जो है ये अमेरिका के गैरी जो नगर है उसमें स्थित है। अगर बात की जाए ओंटारियो झील की, तो ओंटारियो झील जो है ये कहाँ स्थित है? तो ये कनाडा के हैमिल्टन में स्थित है। अगर बात की जाए सुपीरियर झील की, तो सुपीरियर झील जो है ये अमेरिका के डुलुथ में स्थित है। तो यहाँ पे जो हो जाएगा ये हो जाएगा बी का क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा थ्री, और ये सी का हो जाएगा फोर, और यहाँ पे डी का जो हो जाएगा ये वन हो जाएगा। तो two three four one, two three four one, तो यहाँ पे इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन जो है इसमें दिया है टानले सेफ नामक झील निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? तो टानले सेफ जो टानले सेफ जो झील है ये किस देश में स्थित है? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा इसका बी ऑप्शन हो जाएगा, कंबोडिया में स्थित है। जो टानले सेफ झील है ये है कंबोडिया में स्थित है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी जो है इसमें दिया है पृथ्वी पर सबसे गहरा स्थल है। तो पृथ्वी पे सबसे जो गहरा स्थल है ये क्या है? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा मृत सागर। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इसमें थर्टी वन में जो दिया है संयुक्त राज्य अमेरिका की बृहत झीलों का पूर्व से पश्चिम की ओर सही क्रम क्या है? तो इसमें आपको जो है पूर्व से पश्चिम की ओर लगाना है। तो यहाँ पे पूर्व से पश्चिम की ओर बढ़ते क्रमों में आपको झीलों को लगाना है। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये किस ऑप्शन में राइट ऑप्शन दिया है? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे जो है सी करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे जो ओंटारियो झील है, ओंटारियो झील जो है पूरब से पश्चिम की ओर सही क्रम बताना है। तो सबसे पूर्व में जो पड़ती है ये ओंटारियो पड़ती है, उसके बाद इरी पड़ती है, फिर यूरन, मिशिगन और सुपीरियर। ये जो है पूरब से पश्चिम की ओर है बढ़ते हुए जो है झीलों के रूप में। तो यहाँ पे इसका जो है सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू जो है प्रसिद्ध जो है अंगुलियों नुमा झील क्षेत्र कहाँ स्थित है? जो अंगुलियों नुमा झील जो स्थित है ये कहाँ क्षेत्र स्थित है? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है अंगुलियों नुमा झील जो क्षेत्र है ये संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है। तो ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री जो है टिटिकाका झील कहाँ स्थित है? तो टिटिकाका झील कहाँ स्थित है? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। बोलिविया और पेरू में जो है इन देशों में स्थित है टिटिकाका झील। ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर जो है निम्नलिखित में से कौन सी झील इसमें दिया है हनीमून लेक कहलाती है? तो हनीमून झील या फिर हनीमून लेक कौन सी झील कहलाती है? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा टिटिकाका झील। टिटिकाका झील जो है ये हनीमून लेक कहलाती है। तो ऑप्शन यहाँ पे इसका डी करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव जो है इस वीडियो का लास्ट जो है, नीचे दिए गए कूट को निम्नलिखित झीलों के क्षेत्रफल की दृष्टि से सही अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो अवरोही क्रम जो होता है ये होता है सबसे बड़ा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर सबसे छोटा। तो सबसे पहले जो आएगा सबसे बड़ा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर सबसे छोटा। तो यहाँ पे सबसे जो बड़ी झील है ये कौन सी है? तो सबसे बड़ी झील जो है ये जो है सुपीरियर झील है, तो मतलब चार नंबर पहले आएगा। फिर इसके बाद अगर बात की जाए तो यहाँ पे जो है विक्टोरिया झील उसके बाद है, फिर उसके बाद अगर बात की जाए तो बेकाल झील है, और फिर उसके बाद जो है ग्रेट बियर झील है। तो फोर थ्री टू वन जो है ये ए ऑप्शन में दिया है। तो यहाँ पे जो है इसका जो अवरोही क्रम है, जो मतलब बड़े से छोटे की ओर बात की गई थी, तो यहाँ पे हो जाएगा सुपीरियर, विक्टोरिया, बेकाल और ग्रेट बियर। तो यहाँ पे इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। थैंक यू friends. अगर आप, आप लोगों ने 35 में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगर आप चैनल पे पहले आप विजिट किए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। तो मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।